बैया आजे देवगन की फिल्म भोला खा एक छोटा से टीजर आज उसके मेकस ने दे मारा है जिसमें दिखाया गया है एक अनात आस्रम जिसमें एक बच्ची को बताय जाता है और उससे कहा जाता है कि बेटा आज तोड़ा जल्दी सोना क्योंकि कल तुमसे कोई मिलने आ रहा जी हाँ आजे देवगन वोनीका इंटॉड़क्शन होता है लेकिन काहिक इंत्रो में फ्रो का से नाराज है बठीक है आजे सर की फिल्म है तो सहलेंगे फोड़ा सा चाहे लेंगे थोड़ा सा जी हाँ तो बहुत ये मुद्दे की बाद पर आते हैं और आपको ये बताते हैं कि ये एक रिमेक है जी हाँ साल 2019 की तमिल फिल्म केथी का जिसने पनी रिलीज सही बोक्स ओपिस के चितरे फार दिये थे उसकी कहानी ही फिल्म का असली हीरो थी चैट टिस्टें टर्म्स थे भाई मतलब एक अलगी लेवल का एक्सपिरियन्स था वो वैसे केती मुवी लोकी यूनिवर्स का भी इस्सा है जो कि हम विक्रम मुवी में देखी चुके हैं और अब उसी का नेक्ट पार्ट बोले तो केती टूबी आने वाली है हमारे सूत्रों से मैं पता चला है कि इसकी सूटिंग भी अगले साल सुरू हो जाएगी एनिवेस टीजर की बात करता है तो बोल्यूट रिमिक पर रिमिक बना रहा है लेकिन ये क्या बना दिये बे इसके बज़ाए तो आजे को दिल्ली का चोटा ये बड़ा भाई बता देते और कहानी थोड़ी सी अलग कर देते और फिर लोकी उनिवर्स की मूवीस में इसका क्रोस ओर कर देते भाई मज़ा आ जाता कसम से मतलब रोलेक्स, विक्रम, केती और उसका भाई एकदम बवाल वाला महुल बन जाता गुरू मतलब एक बड़ सोच कर तो देखो यार वैसे हमारे इसाब से बता रहा हूँ तुझे दा सीरिस मत हो जाना पाकि टीजर बढ़िया है इसका म्यूजिक भी बड़िया लगा जो कि रवी बसरूर ने दिया है लेकिन इससे भी बड़िया बात तो ये है कि इसको डायरेक्ट भी आजे भाया ही कर रहे है अब देखो आजे देवगन जितने अच्छे एक्टर है उससे कहीं ज़्यादा अच्छे डायरेक्टर है उन्होंने अपने डायरेक्टर का जादू अभी हाली में आई रनवे और सिवाए में बिखेर रखा है और हम जानते हैं कि दोनों ही फिल्में डायरेक्टर वाइस कितनी सही थी और एक न्यूस तो ये भी है अंकल कि जो ओम राउज जी की फिल्म ताना जी थी थी ना उसको भी आजे सान नहीं डायरेक्ट किया था अब मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसा रिपोर्स का केना है मेरा नहीं और साइध ये अधी पूरुस में उनका काम देखकर फैल आई गई अफवा भी हो सकती है लेकिन गुरू आजे देवगन एक बढ़िया और कमाल के डायरेक्टर है तो फिल्म में मज़ा तो बहुत आएगा और वही हमको चाहिए भी और अब बात करते हैं कि ये फल्म चलेगी या पिटेगी तो वही ये एक तो ये फल्म रिमेक है और अप तो जानते ही हो कि ओडिन्स रिमेक्ज़ फिल्म के साथ आजकल क्या करती है विक्रम वेदा का हाल अपन जानते ही है फिर Star Power, Actors का performance और उसका direction भी रद्दी के बाओ बिग जाता है लेकिन अब सोल यह आता है कि Drashim 2 भी तो remake ही है लेकिन फिर भी वो कैसे माल पर माल छाप रही है तो बैज यह माना कि Drashim 2 remake है लेकिन उसका original Hindi version अवेलेबल नहीं था लेकिन इसका है तो इसका हल विक्नम वेदा जिसा हो सकता है बागी आपको इटीजर कैसा लगा और आपको क्या लगता है इसके चलने और न चलने को लेकर हमें कोमेंट में जरूर बदाना और वीडियो गर आपको अच्छा लगा हो तो सेर भी जरूर करना चलीजीन रदे रदे